नमस्कर दस्तों स्वागत आपका फार्मरोक्स की यूटूब एजिक इस्टन चनल में आज की उड़ी लेक्चर में हम डिटेल में स्टेडी करेंगे लैसिक्स फॉर जीरो टैबलेट के बारे में तो हम सिखेंगे ये मेडिकेशन के बारे में डिटेल में कि कौन से लग लग बीमारीयो को ठीक करने के लिए ये दावा को यूज किया जाता है उसके साड इफेक्स वगड़ा क्या हो सकते हैं उसका डोस क्या है प्राइस वगड़ा क्या है कौन सी बीमारी में ये उप्योगी है कैसे उसका सही उप्योग कर सकते हैं तो डीटेल में जानते हैं लैसिक् application को download कर सकते हैं link आपको description box में मिल जाएगी, तो बाद है topic पी और समझते हैं, LASICS 4.0 tablet के बारे में, तो यह S.A. class का medication के जिसको हम diuretics कहते हैं, कि जिनको water pills पिका जाता है, और LASICS जो उसका brand name है, और उसके इंदर जो medication के हम बात करें, तो frusamide 40 mg जितना उसके अंदर प्रेजेंटर के जिसको furacemide भी खा जाता है, और यह tablet के manufacture के हम बात करें, तो Sanofi India Private Limited जो उसके manufacture है, कि जिसका India में headquarters जो है वो Mumbai में है, तो यहाँ पे Sanofi India का headquarters की detail आप यहाँ पे देख सकते हैं, तो अब Sanofi के बारे मैं आपको बताता हैं, कि एक French Multinational Pharmaceutical Company है, कि जिसके main जो office है, वो France में है, Paris के अंदर और इसके बहुत सरे अगलागर countries के अंदर, उसके जो है headquarters है, तो इंडिया में उसका headquarters जो है, मुमबई में है, तो LASICS जो है वो यह medication के अंदर जो है, वो present होता है, टाबलेट का type हम देखे तो वो uncoated tablet है, तो यह आप यह आप नीचे tablets देख सकते हैं, तो tablets के उपर किसी भी उप्रकार का coating नहीं होता, uncoated simple tablets रहते हैं, और इसको जब आपको store करे, तो ध्यान रखना होता कि उसको light से अच्छे से आपको protect करना होता है, और बच्चों से यह medications को दूर रखनी होती है, और Indian Pharma Copia के standards के according to उसको बनाए गया है, कि जिसके अंदर 40 mg जितना यह medication रहता है, तो furious medicae में मैं आपको बदा दो कि यह loop diuretic medication है, और यह क्या करते हैं, कि हमारे सेरीर के अंदर जो surgeon होती है, वो कम करती है, पर surgeon होने का reason मान लो कि यह है कि आपके सेरीर के अंदर fluid जो है, वो काफी ज़्यदा जमा हो रहा है, तो उसका main reason यह होता है कि आपको liver disease है, या फिर कोई heart related problem है, तो उसके करना आपके सेरीर में पानी ज़े वो ज्यादा जमा हो रहा है तो वो पानी को आपके सरीर में से निकालती है यह medication, urine के तुरू और आपके सरीर में सूजन वगेरा कम कर दी है साथो साथ यह क्या करता है कि आपके सरीर में रा जो salt होता है उसको भी remove करती है urine के तुरू जिससे blood pressure को भी यह medication जो हो ठीक कर दी है तो इसके करण उसके हम uses देखे तो सबसे पहले जो EDMI की जो condition है कि specially इसको हम कहते हैं कि swelling की condition तो specially आप यहाँ पे देखो यह जो diagram के अंदर तो यहाँ पे आपको काफी ज़दा सूजन देखने को मिल रहे है legs के अंदर फिर यह वाला हाथ आप देखो तो आपको पता चलिए कि यहाँ पे सूजन है और यह सूजन होने का जो reason होता है वो specially यह होता है कि patient की kidneys खराब है या फिर उसको heart related problem है और उसके करन काया कि सरीर में पानी जो यह ज़्यादा जमा हो रहा है और उसके करन सरीर में इस तरह से जो वो सूजन जो वो देखने को मिलती है तो इसको ठीक करने के लिए lastix for zero prescribe की जाती है उसी तरह से समझे कि केसी का blood pressure काफी ज़्यादा है कि sodium के मात्रा सरीर में ज़्यादा है और उसके करन blood pressure आपका बढ़ रहा है तो यह medication क्या करे कि sodium का आपके सरीर में से remove करेगी urine के थ्रू और जो high blood pressure या फिर जो hypertension का जो हम problem कहते कि जिसके अंदर blood pressure आपका काफी ज़्यादा high रहता है कि जैसे यहाँ पर आप देख रहे है यह 172, 68 जितना यह blood pressure है तो ऐसे conditions को ठीक करने के लिए यह medication को जो प्रिस्क्राइब की जाती है तो अब बात करते हैं उसके dose की कि क्या dose है उसका तो उसका जो dose रहता है 40 mg once a day या फिर 40 mg दिन में दो बार पेशन ले सकते हैं तो उसका मतलब यह बनेगा कि एक tablet जो पेशन दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार जो ले सकते हैं अब यह medications के price के हम बात करें तो काफी affordable रहता है यह medication last 640 कि जब यह हम video बना रहा है September 2022 के according to तो 15 tablet की जो price है वो around 40 rubies के आसपा से और यह काफी affordable हम कह सकते हैं अब वर्किंग की बात करते हैं यह medication काम कैसे कर दी है तो यह medication क्या करते हैं कि हमारे सरीर में से extra जमा हुआ water और sodium को जो urine के तरू हमारे सरीर में से बाहर निकल दा है कि जो reason बनता है especially edema के लिए और hypertension करेंगे sodium ज़्यादा होगा तो आपको hypertension में ज़्यादा होगा और water ज़्यादा जमा होने लगेगा तो उसके करण edema यानि की swelling की problem होगी तो especially यह kidneys के तरू यह काम करता है तो यहाँ पे आप एक structure देखो कि हमारी जो kidneys वगेरा होती है उसमें एक structure होता है कि जिसको हम nephron कहते है और यह nephron के अंदर जो हमारे blood के filtration का काम होता है और उसके तरू urine जो हो form होता है तो उसमें यह वाला एक बाग देख रहे हैं आप you type का तो इसको loop of handling का आज़ता है और यही जगा पे हमारी जो medication है Lassics 4-0 वो काम करती है और यह क्या करती है specially आप यहाँ पे देखो कि जो loop direct medication है तो यह क्या करेगी कि यहाँ पे water को जो रिमूव करवाती है कि जो extra water जमा हो रहा है सरेड में से वो urine के तरू बाहर निकलवाती है इसी तरह से जो sodium और potassium को भी सरेड में से बाहर निकलवाती है कि जिससे क्या होता है कि आपका blood pressure समझे कि काफी बढ़ रहा है तो वो कम हो जाता है और सरेड में रही सूजन जो है वो कम हो जाती है पर यह दवाई के को side effects होती जैसे कि आप यह medication लेते है उसके करण क्या होता है कि उसका blood pressure जो हो लो हो सकता है तो अचानक से आपका blood pressure जो हो यह medication जो हो कम करवा सकती है उसे तरह से तीसरी side effects देखे तो अगर समझे कि काफी ज़्यादा पानी आपका urine के थुरू सरीर में से बाहर निकल जाता है तो उसके करण dehydration की condition भी होती है तो यह problem ना हो इसलिए cat wise दी जाती है कि patient जो प्रॉपर मातरा में पानी लेते रहे पानी अच्छे से पीता रहना चाहिए कि जब भी आप यह lastics for zero tablet ले रहे है कि जिससे यह dehydration वाली side effect आपको ना हो फिर कुछ लोगों को सीर्दर जैसा फिल करते है यह medication को लेने के बाद फिर sleepiness मुलें कि आपको नीन दाती रहती है यह medication जब आप लेते है फिर उसके लावा देखे तो fatigue यानि कि weakness जैसा फिल करते है जैसे कि आपके सेरीर में energy नहीं रही जैसे battery low हो जाती है ऐसा आप फिल करते है कि आपके सेरीर के battery low हो चुगी है weakness का भी फिल हो रही energy ही नहीं बची है ऐसा कई बार patient फिल करते है तो तुसरा एक reason यह बनता है कि यह medication क्या करती है आपके सेरीर में potassium के मात्रा भी कम करवा सकते अब warnings के हम बात करें या फिर contraindications के कौन से लोगों को यह medication नहीं लेनी है तो सबसे पहले कि जिनके सेरीर के अंदर पानी की मात्रा कम है कि low water content in your body कि पानी कम है आपके सेरीर के अंदर उसी तरह से blood volume काफी ज़्यादा कम है electrolyte imbalance के आप patient है low sodium है या फिर low potassium है आपके body के अंदर या फिर patient जो है वो coma में है तो ऐसे conditions में ये medication को कभी भी use ना करें फिर pregnancy categories की C है इसलिए pregnancy में भी उसको use नहीं करना चाहिए तो या आप खास ध्यान रखे कि LASICS 4-0 को pregnancy में use ना करें अब समझ लते हैं उसके drug drug interactions के कौन से दुसरी दवायों के साथ ये medication interactions कर सकती है तो सबसे पहले ये medication क्या करती है metaprolol जैसे medications के साथ interactions कर सकती है तो जब भी संज़किए आप metaprolol ले रहे तो उसके साथ कभी भी furious same idea फिर जो LASICS जो है उसको combination में यूज ना करें वरना आपका blood pressure और ज्यादा कम हो सकता है उसके करण hypertension या फिर low BP का problem हो सकता है उसी तरह से ramipril medication है hydrochlorothiazid के साथ combination में यूज ना करें आटा और वास्टेटिन के साथ भी combination में यूज ना करें because इन सभी के साथ combination में यूज करने से आपका blood pressure जो है वो और ज्यादा decrease हो सकता है syldenafil के साथ यूज ना करें कभी भी as well as carvam ezepine करके जो drug आती है उसके साथ भी यूज ना करें फिर phenobarbital है cyclosporin है painkillers जैसे की ibuprofen है aspirin जैसी दवायों के साथ उसका combination ना बनाए और ऐसे ही sotalol करके चुट रगाती है उसके साथ भी कभी भी आप उसको combination में यूज ना करें तो ऐसे समझों कि आपको detail में सिखना है किसी भी दवा के बरह में तो आप medicine course को join कर सकते है pharma rocks के अब उपर तो ये course को join करने के लिए आप हमें whatsapp कर सकते है या फिर हमारी mobile application को download कर सकते है link आपको description box में मिल चाहेगी so good luck and all the best